नमस्कार दोस्तों। हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में बांग्लादेश के खिलाफ टीम इंडिया ने कई रिकॉर्ड बनाए, जिनमें से पाँच बड़े रिकॉर्ड यहाँ मिल जाएँगे। संजू सैमसन ने भी भारत के लिए कीर्तिमान बनाया। टीम इंडिया की ओर से दशहरे के मौके पर शनिवार 12 अक्टूबर 2024 को हैदराबाद में चौके छक्कों की आतिशबाजी देखने को मिली। खासकर संजू सैमसन और सूर्यकुमार यादव ने बांग्लादेश की लंका लगाने का काम किया। सैमसन ने शतक जड़ा और सूर्या ने अर्धशतकीय पारी खेली। रियान पराग और हार्दिक पांड्या ने भी अपने हाथ खोले। ये मैच टीम इंडिया के लिए काफी ज्यादा ऐतिहासिक रहा, क्योंकि टीम ने 20 ओवर में छह विकेट खोकर दो सौ सत्तानवे रन बनाए। इसके जवाब में बांग्लादेश की टीम एक सौ अट्ठानवे तक भी नहीं पहुंच पाई। इस मैच में कई रिकॉर्ड बने, लेकिन यहां उन पांच बड़े रिकॉर्ड्स के बारे में जान लीजिए जो सबसे ज्यादा चर्चा में रहे। एक मैच में सबसे ज्यादा ओवरों में 10 या इससे ज्यादा रन बटोरने का रिकॉर्ड अब टीम इंडिया के नाम दर्ज हो गया है। भारत ने बांग्लादेश के खिलाफ 18 ओवरों में 10 से ज्यादा रन बनाए। वहीं 20 में से 17 ओवरों में ऑस्ट्रेलिया ने 10 से ज्यादा रन श्रीलंका के खिलाफ साल 2016 में बनाए। दो टू जीरो क्रिकेट में 200 से ज्यादा रन एक पारी में बनाने के मामले में भारत ने विश्व रिकॉर्ड बनाया है। समरसेट ने 36 बार एक पारी में 200 प्लेस बनाए हैं, जबकि टीम इंडिया ने सैंतीसवीं बार इंटरनेशनल क्रिकेट में इस कारनामे को कर दिखाया है। तीन टू जीरो इंटरनेशनल क्रिकेट में टीम इंडिया ने दूसरा सबसे बड़ा स्कोर बनाया। नेपाल ने 2023 में मंगोलिया के खिलाफ 314 रन बनाए थे और अब भारत ने बांग्लादेश के खिलाफ दो सौ सत्तानवे रन बनाए। टेस्ट प्लेइंग नेशन के तौर पर ये टीम इंडिया का चार। सूर्यकुमार यादव ने बतौर कप्तान एक रिकॉर्ड भारत के लिए बनाया है। वे 100 से ज्यादा रनों से दो बार टू जीरो इंटरनेशनल मैच जीत चुके हैं, जबकि विराट कोहली, हार्दिक पांड्या, के राहुल और शुभमन गिल की कप्तानी में भारत एक एक बार 100 या इससे ज्यादा रनों के अंतर से मैच जीता है। पांच भारत के लिए विकेटकीपर बल्लेबाज ने टू जीरो इंटरनेशनल क्रिकेट में पहली बार शतक लगाया। संजू सैमसन ने 111 रनों की पारी खेली। वहीं ईशान किशन ने नवासी रन बतौर विकेटकीपर बनाए थे। पंत इस मामले में पैंसठ रनों के साथ तीसरे स्थान पर हैं। विश्व रिकॉर्ड है।